हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Bullet Guru, मैं जितेंद्र। दोस्तों आज हम करने वाले हैं ceramic coating अपनी स्टैंडर्ड पे। दोस्तों एक्चुअली मैंने ceramic coating पे बहुत सारी डिटेल जो है ना पहले भी कवर की रखी थी, बट मैंने ना एक्चुअल प्रैक्टिकली नहीं करवाया हुआ था। एंड वैसे तो बाइक पूरी न्यू है, बट इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, because यहाँ पे ना आप देखेंगे तो हल्के फुल्के स्क्रैचेस जो है ना शुरू हो गए हैं, तो मैं नहीं चाहता कि कोई इन फ्यूचर स्क्रैचेस आए और या फिर इसका जो कलर है वो डैमेज हो, तो उससे पहले जो है मैं करवाने वाला हूँ इसमें ceramic coating प्रॉपरली। एंड बहुत सारी डिटेलिंग आगे आने वाली है। मैं आया हुआ हूँ ocean car spa and detailing में, जिसमें कि मैं पूरी बाइक को जो है ceramic coating करवाने वाला हूँ। एंड बहुत सारी डिटेलिंग है ना आगे आने वाली है, तो मेक श्योर इस वीडियो को आखिर जरूर देखिए। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों अभी जो है बाइक जो है प्रॉपरली वॉश होगी एंड उसके बाद जो है इस पर और भी प्रोसेस की जाएगी। एक्चुअली ceramic coating का प्रोसेस थोड़ा लेंदी होता है, तो सबसे पहले देखते हैं वॉशिंग, एंड वॉशिंग के बाद क्या क्या स्टेप आते हैं वो भी मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो दोस्तों अभी फोम वॉश और क्लीनिंग दोनों ही हो चुकी है। अभी ये एक्चुअली की जाती है ताकि जितनी भी सरफेस में डस्ट हो ना वो सभी निकल जाए, एंड इसके बाद जो है एक पॉलिश लगेगा। तो दोस्तों फोम वॉश के बाद ना अभी थोड़ा ड्राई होने देंगे एंड उसके बाद जो है बाकी प्रोसेस स्टार्ट हो गए। तो दोस्तों अभी जो है इसमें मास्किंग टेप लग रहा है, इसको कवर कर रहे हैं क्योंकि अभी जो है ना इस पर हार्ड कट कंपाउंड जो है इस पर लगने वाला। तो दोस्तों मास्किंग टेप जो है पूरा लग चुका है, जितने भी आप लोगो देख रहे हैं, ताकि वो डैमेज बिल्कुल ना हो। एंड uh, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ये देखिए अभी ऑलमोस्ट एक मंथ जैसा ही हुआ है। एंड यहाँ पे जो है स्क्रैचेस जो आने शुरू हो गए, यहाँ डलनेस आपको दिख रहा होगा पेंट में, तो ये आना शुरू हो गया। अभी जो है इस पर हैवी कट जो कंपाउंड मैंने बताया था वो लगने वाला है इस व्हील से, तो फिर जितने भी स्क्रैचेस हैं पूरे निकल जाएंगे। तो दोस्तों हैवी कट कंपाउंड लग चुका है, मैंने आपको दिखाया था। एंड यहाँ पे जो पहले जो दाग दिख रहा था ना वो अब नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसी के लिए जो है वो किया जाता है। एंड अभी जो है नेक्स्ट प्रोसेस होगी, बाकी जगह पे भी जो है वो लगाया जाएगा ताकि हल्के फुल्के स्क्रैचेस जो हैं वो बाकी एरिया से भी निकल जाए। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ पे भी थोड़ा स्क्रैचेस है, जब उसमें हैवी कट कंपाउंड लगेगा तो पूरा जो है ये क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे मैंने बोला था कि हैवी कट जब कंपाउंड लगाएंगे तो वो दाग क्लियर हो जाएगा। एंड आप देख सकते हैं अभी कोई माइनर स्पॉट भी जो है अभी नहीं दिख रहा है।
हार्ड कट कंपाउंड जो है टोटली बाइक पे जो है अप्लाई कर दिया है एंड व्हील से पूरा जो है क्लीन कर दिया है एंड जितने भी मार्क्स थे ना छोटे मोटे वो सब जो है निकल चुके हैं। एंड जितने मैं दिखाता हूँ एंड डिटेलिंग वैसी आ रही है जैसे शोरूम से जैसे बाइक निकलती है ना वैसी कुछ डिटेलिंग जो है आ रही है। तो दोस्तों अब बारी आती है इसको दोबारा से वॉश करने की, because जितने भी अगर डस्ट वस्ट जो व्हील लगाने के बाद जो लगता है ना उसके बाद दोबारा से जो है वॉश होता है। वॉश जो है प्रॉपरली पूरा हो चुका है। अब थोड़ा सा इसको ड्राई होने देंगे एंड ड्राई होने के बाद जो है अगेन जो है एक जो पॉलिश की कोटिंग है वो दोबारा लगेगी। तो दोस्तों अभी आने वाला है सुपर फिनिश प्लस, इससे भी जो है जो शाइनिंग है वो थोड़ी सी और ज़्यादा होगी। वॉश के बाद जो है सुपर फिनिश प्लस जो है वो भी लग चुका है ना। अब जो शाइनिंग डिटेलिंग आ रही है ना वो कैमरा में जस्टिस सही में नहीं कर रही, because बहुत ही ज़्यादा जो है मिरर इमेज जैसा दिख रहा है। एंड इसके बाद अभी काम खत्म नहीं हुआ, एक और पॉलिश जो है लगेगा एंड इसके बाद शाइनिंग एंड स्मूथनेस दोनों ही हो जाएगा एंड उसके बाद जो है फिर ceramic coating जो है अप्लाई होगा। दोस्तों रबर कंपाउंड, दो पॉलिश की लेयर, आप सभी लोगों ने देखा कि सारी चीज़ें हो चुकी हैं एंड शाइन जो डिटेलिंग है ना वो आप देख सकते हैं। अभी शाइनिंग के साथ साथ जो है वो पेंट जो है टोटली स्मूथ भी कर दिया गया है। दोस्तों अभी जो प्रोसेस हो रहा है ना ये I P cleaner बोलते हैं इसको एंड इसमें क्या होता है जितने भी अगर कोई भी हल्के फुल्के स्पॉट्स जो पॉलिश के होते हैं ना वो सभी चीज़ निकल जाते हैं, because ceramic coating अगर करवाना है ना तो सरफेस एकदम स्मूथ और क्लियर होना क्लीन होना चाहिए। है अब बारी आती है दोस्तों ceramic coating करने की एंड एक्चुअली ये टर्टल वैक्स का प्रोडक्ट है जो कि टेन एच है, इसमें नाइन एच नहीं हम टेन एच यूज़ करने वाले हैं। एंड दोस्तों ये nine H, ten H, eleven H, twelve H क्या होता है उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, बट अब भी हम देखते हैं कैसे अप्लाई करते हैं। दोस्तों अब बारी आती है सिरामिक की एंड सिरामिक अप्लाई करने के लिए ये हैं सागर जी जो प्रोफेशनल हैं एंड इनने बहुत सारी कार्स एंड बाइक्स में जो है अप्लाई किया हुआ है। एंड ये जो सेटअप है पूरा जो ओशन कार एंड स्पा जो डिटेलिंग का जो है ना ये पूरा इनका ही है। तो ये जो है करने वाले हैं पूरा अप्लाई एंड किस तरह से होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। एंड सच में इसमें प्रोफेशनल चाहिए होता है, जितनी क्लीनिंग दिखाई घर पे जो है आप इसको ईजिली नहीं कर पाएंगे, because जैसे हमने प्रोसेस दिखाया प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है। एंड ये मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है कि प्रोसेस लेंदी है, बट एक बार जब डिटेलिंग आती है ना तो वो सच में ही आती है। मैं अपनी बाइक को लाइवली देख रहा हूँ, ये कैमरा I don't think कि जस्टिस कर पाएगा कितनी जो है अभी क्लियर लग रहा है। इन सिरामिक लगने के बाद जो है वो डिटेलिंग और उभर के आती है और साथ ही साथ जो है ये यूवी रे रेस को रे से प्रोटेक्ट करता है, पेंट की लाइफ भी इंक्रीज़ करता है एंड हल्के फुल्के माइनर स्क्रैच जो है ना वो भी नहीं लगते। एंड एक पॉलीमर की जो लेयर होती बन जाती है ना जो माइक्रोन क्रिएट करता है, जिसकी वजह से पानी वानी जो पड़ता है वो ज़्यादा देर तक जो है पेंट पे रहता नहीं है। एंड एक और चीज़ बता दूं कि अभी हमने शटर जो है बंद कर दिया गया है, शटर बंद कर दिया है, फ़ैन बंद कर दिया है, क्योंकि इसको ना हल्का सा भी डस्ट जो है इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए।
तो दोस्तों आप देखेंगे एक तरफ जो है ceramic coating अप्लाई किया जा रहा है और एक तरफ जल्दी से जो है थोड़ा सा हल्का सूखने के बाद उसको वाइप कर दिया जा रहा है, वरना क्या रहता है हल्की हल्की लाइंस जो है आपको कोटिंग की दिखाई देगी। तो भाई अभी जो है देख रहे हैं आप इंडिकेटर ग्लास में लगा हुआ, अभी इससे पहले जो हेडलाइट में लगाया है। आप इसको जो है ग्लास में भी यूज़ कर सकते हैं। ग्लास में भी जो है क्लियर कोटिंग बन जाती है, जिससे कि जब भी इस पर पानी या कुछ गिरे ना तो वो रुके ना। तो ceramic coating जो है पूरी बाइक पे जो हो चुकी है। अब जो है इस पर थोड़ा सा हीट दिया जा रहा है, जैसे कि आप देख रहे हैं हीट प्रोसेस किया जा रहा है ताकि थोड़ा ड्राई हो जाए। एंड ड्राई होने के बाद जो है इसको कम से कम दस से बारह घंटा जो है सूखने के लिए हम देंगे। मतलब नाइट जो है हो चुकी है, तो मैं कल मॉर्निंग को जो है इस बाइक को ले जाऊंगा एंड तब जो है मैं आपको रियल डिटेलिंग जो है बाइक की दिखाऊंगा कि एक्चुअल में कलर किस तरह से जो है उभर के आ रहा है एंड ceramic coating का लुक जो है वो रियल क्या है। तो दोस्तों ऑलमोस्ट जो है ओवरनाइट जो है इसको ड्राई होने के लिए दिया एंड अब जो है एक फाइनल कोट जो है लगता है एंड ये अभी फाइनल कोट लग रहा है। तो दोस्तों फाइनली जो है पूरी बाइक जो है ceramic coating हो चुकी है एंड उसके बाद फाइनल कोटिंग जो है वो भी लग चुकी है। एंड मैं आपको ओवरऑल जो है एक व्यू देता हूँ, आपको थोड़ा आइडिया होना शुरू हो गया होगा। आप देखते हैं मेरा टोटली जो है हाँ आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा एंड कोई भी स्क्रैचेस जो हैं अब आपको माइनर स्क्रैचेस जो हैं इसके ऊपर नहीं दिखाई देंगे। एंड पूरी बाइक पे जो है एक हल्का माइक्रॉन जो है ceramic coating का लग चुका है, जितने भी आपको ब्लैक पार्ट्स दिख रहे होंगे।
I don't think कि जब शोरूम से भी बाइक आती होगी तो इतना जो मिरर फिनिश है वो आते होंगे। दोस्तों आपने देखी पूरी डिटेलिंग एंड अगर ceramic coating की वारंटी की बात करें तो टर्टल का जो ten H ceramic coating है इसकी टू इयर्स की वारंटी आती है एंड साथ ही साथ एवरी थ्री मंथ्स में जो है फ्री जो है मेंटेनेंस कोड जो है इसमें लगता है ताकि ये जो शाइनिंग है ना वो बनी रहे। ये जो ocean car spa and detailing है वो आपको जो है सर्विस प्रोवाइड करता है एंड साथ ही साथ जो है अगर कोई कोई डेंट या आपका पार्ट जो है अगर आप चेंज करते हैं तो उसमें अगर आप आके दोबारा से करवाना चाहें तो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो सर्विस मिलती है। एंड I hope दोस्तों आपको ये कंप्लीट जो सिरामिक की जो वीडियो होगी आपको टोटली क्लियर होगा, क्योंकि एक्चुअल में ये लेंथी प्रोसेस होता है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं जो है इस शॉप का डिटेल दे दूंगा, जितने भी जामनगर के जो यूज़र्स हैं वो कर सकते हैं। साथ ही साथ जो अगर आप जामनगर के आसपास भी रहते हैं, सौराष्ट्र में रहते हैं, तो भी अगर आप चाहें तो यहाँ पर आके जो है अपनी बाइक को डिटेलिंग करवा सकते हैं। एंड यहाँ वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों। ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Bullet Guru. ऐसी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। बाय।